नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में जिया दोस्तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबसे लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार प्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं पहली बड़ी खबार दिल्ली हर्याना के सिंगू और टिकरी बोडर खुलने लगे कंक्रीट की दिवार तोड रही पुलिस पंगेर बोले किसान नेताओं के एक्सिडेंट हमले की साजे शो रही है जिया दोस्तो किसान अंदोलन के शनिवार को बारवे दिन इस्तिती शांत पूर्ण रही दिल्ली जाने के लिए आए पंजाब के किसान संबू और खनोरी बोडर पर डटे हुए हैं किसानों ने दिल्ली कूच का फैसला 29 सरवरी तक टाल दिया है किसान नेता सरवन पंगेर ने काए कि इस पर उस दिन फैसला लेंगे इसी बीच किसानों के दिल्ली क कुछ कोट आलेज जाने के बाद सिंगू और टिकरी बोडर खोले जा रहे हैं, पुलिस की तरफ से लगाये गए कंटेनर और फत्तर हटाये जा रहे हैं, किसानों ने शनिवार शाम को संबू और खनोरी बोडर पर केंडल मार्च निकाला जिसमें बटिंडा के किसान संबू कर के लिए कहा गया है, जिसके बाद हर्यणा सरकार ने उसे चंडिगर रेफर कर दिया, इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबार, यूपी में राहूल गांदी की नियाये यात्रा पहली बार प्रियंका जुडी मुरादाबाद में कांग्रेस आंसद बोले, सरकार आपकी जेब काट रही, कारे करताओं में धक्का मुक्की भी हुई, जिया दोस्तों यूपी में राहूल गांदी की भारत जोडों नियाये यात्रा, दूसरे चरण में मुरादाबाद अमरोहा के बाद संबल पहुची, आज राहूल के साथ प्रियंका गांदी मुरादाब इनके ब्रेक के बाद यात्रा शनिवार 24 स्वरवरी को मुरादाबाद से शुरू हुई, अमरोहा संबल बुंदेल शहर अलिगड हात्रस से होकर यात्रा आगरा पहुचेगी, यहां अकलेश यादव यात्रा में शामिल होंगे, इसके बाद राजस्तान में एंट्री करेग इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबार, प्रदान मंत्री मोधी बोले हर घर को सूर्य घर बनाना है, 36 गड में 34,427 करोड के प्रोजेक्ट लॉंच किये, कहा कांग्रेस केवल एक परिवार के बारे में सोचती है, जिहां दोस्तों प्रदान मंत्री मोधी ने वी उपर स्थर्मल इस्टेशन का लोकारपन और फेजटू का सिलान्या शामिल है, वहीं दोस्तों वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये संबोधित करते हुए, पीम मोधी ने कहा कि अगर कांग्रेस की सरकार होती, तो आज भी एक रुपे में से 15 पैसे ही जनता तक पहुंचत वहीं दोस्तों प्रदानमंत्री मोधी ने आगे कहा कि कांग्रेस आज भी परिवारवाद ब्रस्टाचार और तुस्टी करन से आगे सोच नहीं पाती है, जो सिर्फ अपने परिवार के लिए काम करते हैं, वो आपके परिवारों के बारे में कभी सोच नहीं सकते, जो सिर् दोस्तों मद्य प्रदेश में कांग्रेस राम यात्रा निकालने जा रही है शनिवार को प्रदेश कांग्रेस अद्देक्ष जीतू पटवारी ने इसकी घोशना की प्रदेश का रेले में मीडिया से बाच्छीत में उन्होंने कहा कि इस यात्रा में भाजपा की केंद्र और पटवारी ने बताये कि यात्रा का समय अभी तई किया जाना बांकी है। राम यात्रा के जरीये हम याद दिलाएंगे कि महंगाई कम करो। हर घर में बेरोजगारों की लंबी कतार है। युवाओं को रोजगार दिलाएं। बीजेपी की केंद्र और राज्य सरकार ने संकल्प पत्र में अद्बुद अकल्पनिय वादे जो किसानों के लिए के हैं उनको पूरा करें। पटवारी ने कहा कि राम वियात्रा शरकार के उस एजेंडी को पूरा करने के लिए है जो बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में कही है 2014 के लोकसबा चुनाओ के पहले बीजेपी ने जो वादा किया था वह अभी तक पूरा नहीं किया है पियम मोदी से उन वादों को पूरा करने का आगरह किया जाएगा इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबार लोकसबा चुनाओ बीजेपी अगले हफ़ते सो उम्मीदवारों की सूची जारी करेगी प्रदान मंतरी मोदी का नाम भी हो सकता है इस शामिल जान दोस्तों अगले महिने चुनाओ आयुक दोरा लोकसबा चुनाओ की संभावित गोशना से पहले भाजपा गुरुवार को सो उम्मीदवारों के नाम जारी कर सकती है सुत्रों के मुतावित इस सूची में पार्टी के दोनों सबसे तागत वर नेताओं प्रदान मंतरी मोदी और ग्रहा मंतरी अमीच शाहा के शामिल होने की उम्मीद है एंडी टीवी की एक रिपोर्ट के मुतावित भाजपा की केंद्रिय चुनाओ समिती की बेठक 29 स्वरवरी को होने की संभाव ना है इसके बाद उम्मीद वारू की पहली सूची की गोशना की ज़ा सकती है बिजबी की पहली सूची महत्यपूर्ण होगी क्योंकि सत्तर उर पार्टी ने 543 लोकसबा सीटों में से 370 सीटे जीतने का विशाल लक्ष रखा है और NDA के लिए 400 सीटे हसिल करने की दिशा में काम कर रही है प्रदान मंत्री मोदी वारानसी से सांसद हैं जहां से वह दो बार जीच चुके हैं वह 2014 में 3.47 लाक वोटों से भारी अंतर से चुने गए थे वहीं 2019 में इसे बढ़ा कर 4.8 लाक कर दिया था अमित शाह ने 2019 का चुनाव गांधी नगर से लडा था यह सीट उस समय तक BJP के दिगजनेता लाल कृष्ण आडवानी के पास थी पिछले हफते प्रदान मंत्री मोदी ने भाजपनेताओं और कारे करताओं से 370 सीटे जीतने के पार्टी के लक्ष को पूरा करने के लिए लगन से काम करने का आगरह किया है इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबार राची टेस्ट में इंगलेंड से 134 रन पीछे है भारत दूसरे दिन स्टम्स तक स्कोर 219 रन साथ विकेट के नुकसान पर जाय स्वाल की 50 बशीर ने जटके 4 विकेट जिया दोस्तों राची टेस्ट का दूसरे दिन इंगलेंड के नाम रहा है इंगलेंड के खिलाफ चोथे मुकाबले की पहली पारी में भारत 134 रन से फिलहाल पीछे है और उसके साथ विकेट भी गिर चुके हैं टीम इडिया ने शनिवार को स्टम्स तक पहली पारी में 7 विकेट पर 219 रन बना लिये हैं इंगलेंड की तरफ से शोय बसीर ने चार विकेट जटके भारत की तरफ से सबसे ज़ादा चार विकेट रविंदर जड़े जाने लिए टीम इंडिया फिलहाल 5 मेचों की स्रीज में 2 एक से आगी चल रही है इसके बाद दोस्तों जरान लेते हैं अगली खबार पशिम मंगाल राशन गोटाले में इडी ने दर्ज किया नया केस सहाजहा शेक और उनके सहयोगियों पर चापे मारी जिया दोस्तों पशिम मंगाल राशन गोटाले के आरोपे शहाजहा सेक की मुश्किने थमने का नाम नहीं ले रही है परिवर्दन निर्देशाले ने राशन घुटाले के आरोपी शहाजादा, शेक और अन्ने के खिलाफ नया केस दर्ज गिया है इडी ने जमीन कबजाने से जुड़े मामले में मनिलोंडरिंग का केस भी दर्ज कर लिया है इडी के अधिकारी शहाजा, शेक और उससे जुड़े लोगों के यहाँ चापे मारी कर रहे हैं छे से जादा लोकेशन्स पर चापे मारी की गई है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार दिल्ली में चार सीटों पर आमादमी पार्टी तीन पर कांग्रिस लड़ेगी हर्याना, गुजरात, गोवा, चंडीगड में भी गटमंदन, पंजाब में दोनों अलग अलग चुनाव लड़ेंगे जियां दोस्तो लोगसबा चुनाव के लिए आमादमी पार्टी और कांग्रिस के बीच लोगसबा सीटों पर बटवारा शनिवार को फाइनल हो गया दिल्ली में आमादमी पार्टी चार और कांग्रिस तीन सीटों पर चुनाव लड़ेगी गुजरात की 26 हरियाना की 10 गोवा की 2 और चंडिगर सीट के लिए भी शेरिंग फार्मूला फाइनल हो गया है कांग्रेस नेता मुकुल वात्सिनिक और आमादमी पार्टी लीडर संदीप पाठक ने शनिवार को जोएंट प्रेस कॉंफरेंस करके बताये कि पंजाब में दोनों पार्टियां अलग-अलग चुनाओ लड़ेंगी इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार उद्गाटन से पहले कल्याणी EMS पर 15 करोड की पैनल्टी प्रदूशन नेतारन बोर्ड बोला किलेरंस मिलने से पहले निर्मान शुरू किया प्रदान मंतरी मोधी करेंगे इनोग्रेशन जिया दूस्तु पश्यम मंगाल प्रदुशन नियंत्रण बोड ने कल्यानी एंप्स पर 15 करोड का जुर्माना लगया है बोड का कहनाई कि एंप्स के पास एन्वाइर्मेंटल क्लिरेंस नहीं है कल्यानी एंप्स नदिया जिले में 20,000 वर्ग मिटर से जादा एरिये में बनाया गया है इसका उद्गाटन रईवार 25 फरवरी को प्रदान मंतरी मोधी करने वाले हैं बोड के अद्यक्ष कल्यान रुद्र ने शनिवार को बताया कि परियावरान वन और जलवायू परिवर्तन मंतरा लेके दिशानिर्दशों के अनुसार 20,000 वर्ग मिटर से बड़े किसी वी प्रोजेक्ट के लिए परियावरान मंजूरी की जरुरत होती है बोड के मताबित एम्स ने 6 अक्टूबर 2022 को परियावरान मंजूरी के लिए आविदन किया था लेकिन मंजूरी मिलने से पहले ही इसका निर्मान शुरू हो गया इसलिए यह प्रोजेक्ट उलंगन की कैटेगरी में है